दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप घर पर ही गिफ्ट को पैक कर सकते हैं बिना बाजार जाए। तो दोस्तों, अगर आप बाजार में गिफ्ट पैक कराते हैं तो आपसे पचास रुपये, साठ रुपये ले लिए जाते हैं, लेकिन आप घर पे बिल्कुल फ्री में गिफ्ट पैक कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ आपको घर पे कैसे गिफ्ट पैक करना है। सबसे पहले ये आप जो पिन्नी देख रहे हैं, ये बाजार में आपको पाँच रुपये की मिल जाती है। पाँच रुपये की इस पिन्नी में आप अगर छोटे से गिफ्ट पैक करेंगे तो बहुत सारे हो जाएंगे, लेकिन यहाँ पर हम एक थोड़ा सा बड़ा गिफ्ट पैक करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पन्नी को इस तरीके से बिछाएंगे। पन्नी को बिछाने के बाद अब हमारा जो गिफ्ट है, जहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास एक टी शर्ट है, तो हम इसको पैक करने वाले हैं। तो सबसे पहले हम इस तरीके से टी शर्ट की जो अंदर की पिन्नी होती है उसमें अच्छी तरीके से कवर कर लेंगे और इसके ऊपर हम लगा देंगे टेप। ये देखिए, अब हमने ले लिया है टेप और टेप को सबसे पहले हम ऊपर की साइड में इस तरीके से लगा देंगे जो हमारी अंदर की टी शर्ट है उस पर। तो हमने इसको भी पिन्नी से कवर किया है। अगर आपके पास डिब्बा हो तो और अच्छी बात है, डब्बे में अच्छी तरीके से हमारा गिफ्ट पैक हो जाता है। फिलहाल मेरे पास अभी कोई डिब्बा नहीं था, इसीलिए मैं पॉलीथीन से ही इसको कवर करने वाला हूँ। चलिए, अब हमने टेप को अच्छी तरीके से लगा दिया है ताकि हमारा अंदर का जो गिफ्ट है वो बाहर ना आए। अब इसके बाद अब हम क्या करेंगे, सेंटर में हम इस तरीके से गिफ्ट को रख देंगे। गिफ्ट रखने के बाद अब हम क्या करेंगे, देखिए दोस्तों, इस तरीके से आप आसानी से अपने गिफ्ट को पैक कर सकते हैं। अब हम पॉलीथीन को जो हमने पिन्नी ली है उसको हम इस तरह से बंद करेंगे एक साइड से। आपको इसी तरीके से फोल्ड करना है। ये बहुत ही आसान तरीका है, कोई भी छोटा बच्चा भी इस तरीके से अगर वो देखेगा तो वो गिफ्ट को पैक करना सीख जाएगा। तो अगर आप बाजार में जाते हैं आपका टाइम भी काफ़ी सारा ख़राब होता है, लेकिन आप घर पे इस तरीके से आराम से अपने घर पर ही गिफ्ट पैक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने इसको फोल्ड कर दिया है और फोल्ड करने के बाद अब हम क्या करेंगे, अब हम दोनों किनारों पर यानी कि कोनों पर हम लगाएंगे टेप। तो अगर आपके पास नॉर्मल ये वाला सेलो टेप है तो आप सेलो टेप लगा सकते हैं। अगर आपके पास सेलो टेप नहीं है तो आप इस तरीके का ये रंगीन वाला जो कलरफुल टेप होता है आप उसका भी यूज़ कर सकते हैं। सेलो टेप को सबसे पहले हम बीच सेंटर में लगाएंगे। सेंटर में लगाने के बाद इसके बाद हमें दोनों किनारों पर भी लगाना होगा। ये देखिए हमने लगा दिया है। अब एक साइड में हमने लगा दिया है, अब दूसरे कोने में भी हम इसी तरीके से सेलो टेप लगा देंगे। चलिए अब हम इसे फोल्ड करते हैं। फोल्ड आप इस तरह से आराम से कर सकते हैं, सबसे आसान तरीका यही होता है। और इसके बाद हम बीच में सेलो टेप लगा देंगे और दूसरी तरफ से भी इस तरीके से इसको फोल्ड कर देंगे। अभी देखिए हमने इसको कवर कर दिया है और इसके बाद अब हमने लिया है थोड़ा डिज़ाइन वाला मतलब कलरफुल टेप। अब हम इसको इस तरह से लगा देंगे जहाँ पे भी हमने सेलो टेप लगाया है, ताकि ये हमारा जो सेलो टेप है ये छिप जाए। तो ये हमारा जो गिफ्ट है देखने में बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगेगा। इस तरीके से आप दोनों साइड में लगा सकते हैं अगर आपके पास ये टेप है। ये देखिए, ये देखिए हमने इसको कवर कर दिया है। अभी देखिए हमने एक रिबन लिया है, ये रिबन भी आपको मिल जाएगा बाजार में एक दो रुपए का। तो इसको हम इस तरह से खींचेंगे बीच में से पकड़ के और ये देखिए ये गुलाब बन जाता है इस तरीके से। और इसके बाद आप इसमें पीछे टेप लगा के इसको रोक सकते हैं। अब इसके बाद अपनी हम स्टिकर भी लगाएंगे जिस पे हम नेम लिखेंगे। तो टेप को इस तरह से घुमा के आप लगा दीजिए और इसके बाद हम इसको यहाँ पर लगा देंगे। बस आपका गिफ्ट बहुत ही आसान तरीके से पैक हो चुका है। तो इसी तरीके से आप बहुत ही खूबसूरत से गिफ्ट अपने घर पर ही पैक कर सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से। तो I hope की वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो आपको कैसे लगी आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं। आज की वीडियो में इतना ही। Thank you for watching.